Hello friends, welcome back to our channel organic gardening with doctor Vaidehi. अगर आप लोग भी gardening के शौकीन हो और अपना खुद का gardening करना चाहते हो, organic vegetables उगाना चाहते हो, तो ये वीडियो पूरा आपके लिए है। एंड तक बने रहें। ये वीडियो बेसिकली उन beginners के लिए है जिन्हें gardening तो पसंद है, जिनके पास जगह भी है, बट आइडिया नहीं है कि कहाँ से शुरू करें। तो terracegardening या balconygardening, gardening आप कहीं पर भी कर सकते हो। Organic vegetables भी आप कहीं पर भी उगा सकते हो, जो भी स्पेस है। आजकल हमारे पास वर्टिकल गार्डन्स भी आए हैं, तो बहुत सारे मॉडल्स हैं, आप उनमें से भी सिलेक्ट कर सकते हो। बस ये पता होना चाहिए कि हमें क्या उगाना है और हमें क्या उनसे चाहिए है। तो किसी भी प्रकार का gardening करने के पहले आपको एक काम करना है, पेपर वर्क करना होता है। आपको एक प्लान आउट निकालना पड़ता है पेपर पे कि मैं gardening कहाँ करने वाला हूँ। सपोज़ balcony है या फिर terrace है, तो terrace पूरा का पूरा terrace हम balcony सॉरी terrace हम gardening के लिए यूटिलाइज़ करने वाले हैं या फिर सिर्फ कॉर्नर्स करने वाले हैं या बीच का पार्ट करने वाले हैं, वो पहले आपको पेपर पे ड्रॉ करके लेना है एरिया वाइज। तो क्या होता है, अगर आपके पास प्रॉपर प्लानिंग है, आप पहले से ही कुछ पॉट्स आराम से धीरे धीरे ला के रखते हो और फिर हो जाता है तो वो मेसी हो जाता है, कोई एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं होता है। इसलिए अगर आप ये सारे चीज़ें पेपर पे ड्रॉ करते हो तो आपको पता चलेगा कि gardening में मैं कहाँ कहाँ पे पॉट्स रखने वाला हूँ, किस टाइप की vegetables मुझे चाहिए, किस टाइप के फ्लावर्स मुझे चाहिए, किस टाइप के फ्रूट्स मुझे चाहिए। तो डिपेंडिंग ऑन the plant आपको उसका जो ये होता है, क्या बोलते हैं उसे, प्लांटर्स होते हैं, ग्रो बैग्स होते हैं, वो सिलेक्ट करने हैं। सपोज पालक है तो पालक के लिए आपको डीप प्लांटर की ज़रूरत नहीं है, फ्लैट भी ले सकते हो, फ्लैट ही लेना होता है, ओके, क्योंकि उसके जो लीव्स सॉरी रूट जो होते हैं वो डीप नहीं जाते हैं। उसके बाद आपको धनिया ग्रो करना है तो धनिया के लिए वापस फ्लैट ही प्लांटर लेना है, ओके। आप carry bag sorry grow bag ले सकते हो, या फिर अगर आप terrace या balcony पे करते हो तो हम रिकमेंड करते हैं कि ग्रो बैग्स के लिए जाए, या फिर फाइबर के भी प्लांटर्स आते हैं जो सस्ते भी होते हैं और सन के डायरेक्ट हिट के वजह से उनका जो क्वालिटी होता है वो डिग्रेड नहीं होता है। आप बना सकते हो उसके हिसाब से। ऑनलाइन बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आपको थोड़ा देखना पड़ेगा। ये कैरी है, आप देख सकते हो। मेन थिंग देखो, आप यहाँ देखोगे कि हमने क्या किया है, नीचे लोखंड के जो स्टैंड्स आते हैं वो लिए हैं और उसके ऊपर सब कुछ रखा है। लोखंड के स्टैंड लगाने से क्या होता है, आपका जो नीचे का पार्ट होता है, terrace का जो फ्लोर होता है ना, उसे क्लीन करने में आसानी होती है और वो जो रूट्स होते हैं वो नीचे पेनेट्रेट नहीं होते हैं और ना ही उसका पानी नीचे पेनेट्रेट होता है क्योंकि वो आराम से ड्राई हो जाता है। बीच का एरिया जो होता है वो गर्म हो जाता है और फिर वो ड्राई हो जाता है। इसकी वजह से वो जो सीलन होती है, जो पानी का जो एब्जॉर्प्शन होता है नीचे terrace के या balcony के फ्लोर पे, वो नहीं होता है इंटैक्ट, क्योंकि इंटैक्ट नहीं है तो बीच की जो स्पेस होती है वो गर्मी के वजह से, हवा के वजह से सूख जाती है। और जब भी आप कोई balcony या terrace गार्डन करना चाहते हो तो आपको पहले तो क्या करना है, आपका जो फ्लोर है उसको वाटर प्रूफिंग कराना होता है। वाटर प्रूफिंग केमिकल होता है जो आपको फ्लोर पे लगाना होता है और अच्छे से सूखने के बाद ही आपको पॉट्स रखने होते हैं। ये आप देख सकते हो यहाँ पे पालक उगाया है, यहाँ पे हमने फ्लैट बर्तन लिया हुआ है और पालक एक बार लगाया है तो बहुत अच्छे से आता है। पालक के डिफरेंट वैरायटीज़ मिलते हैं, एक पिंक पालक भी होता है, ओके, पर्पल पालक भी होता है, ग्रीन पालक भी होता है, तो बहुत सारे वैरायटीज़ होते हैं और आपको ऑनलाइन सीड्स मिल जाते हैं। फिर ये बाजू का जो plant है ये मोस्टली सांभर में इसे इसके लीव्स डाले जाते हैं, बहुत खूबसूरत उसकी टेस्ट आती है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, मैक्सिमम स्पेस को यूटिलाइज़ किया हुआ है। आप देख सकते हो बाजू में स्टैंड्स रखे हैं, स्टैंड्स के ऊपर हमने क्या किया है, जो शॉर्ट शॉर्ट हर्ब्स है वो उसको अंदर डाला है, बिग गैप रखे ताकि उसकी ग्रोथ भी अच्छे से हो जाए। प्लांटर्स भी देख सकते हो कैसे सिलेक्ट किए हैं, तो अकॉर्डिंग टू the plant आपको प्लांटर सिलेक्ट करना है। बड़े प्लांट्स अगर है तो आपको क्या करना है, डीप पॉट्स लेने हैं ताकि उसका रूट सिस्टम जो है वो अच्छे से फैल जाए। तो ये हो गया आपकी प्लांटर सिलेक्शन की बात। सेकेंड थिंग आपको क्या करना है, पॉटिंग मिक्स। अभी पॉटिंग मिक्स जो है vegetables की पॉटिंग मिक्स और फ्रूटिंग की पॉटिंग मिक्स, पालक की पॉटिंग मिक्स बहुत डिफरेंट होती है। अभी एक देख सकते हो भिंडी का plant है, ओके। भिंडी के plant के नीचे आपको रेगुलरली चेक करना होता है क्योंकि उसमें मिली बग्स हो जाते हैं, ओके। मिली बग्स का जो अटैक होता है मोस्टली भिंडी पे ज़्यादा होता है, तो भिंडी टमाटर इन सब पे तो आपको देखना है कि ये जो भिंडी है उसके लीव्स पे आपको रेगुलरली वंस इन अपन फिफ्टीन डेज जब आप जियो मैन्योर या कोई भी खातर डालते हो तभी आपको इसको देखना है। आप जब भी आप पानी डालो तो हफ्ते में एक बार आपको ऊपर से पानी डालना है, पूरे plant को नहलाना है। इससे क्या होगा, और फोर्सली don't worry आपका plant नहीं मरेगा क्योंकि आप इतना बड़ा पाइप से तो नहीं डालते हैं, राइट। तो उस स्प्रे से क्या होगा, जो भी मिली बग्स है वो सारे उड़ते जाएंगे। ये स्टेम देखो आपको कितना बड़ा लग रहा है, साइड में भिंडी भी लगे हैं, बहुत हेल्दी plant है क्योंकि इसे रेगुलरली बायोपेस्टिसाइड का स्प्रे दिया जाता है। बायोपेस्टिसाइड का वीडियो हमने ऑलरेडी डाला हुआ है यूट्यूब चैनल पे, आप जाके एक बार देख लेना, काफ़ी खूबसूरत है।
ये जो terracegardening यहाँ पे प्रॉपर आइडिया से प्रॉपर प्लानिंग से किया गया है। ये plant देखो ऊपर कितनी इसकी ग्रोथ हुई है, पर आप मानोगे नहीं, नीचे से पहले एक ही स्टेम थी, उसको प्रूनिंग करने के बाद उसके दो स्टेम्स आ गए और दो स्टेम्स अगेन प्रूनिंग करते करते क्या हुआ है, ऊपर तक चला गया है। So what best suit is pruning. और साइड में देख सकते हो आप हल्दी लगाया हुआ है काफ़ी खूबसूरती से। सो, जितना आप ज़्यादा प्रूनिंग करोगे आपका plant उतना ही बुशी बनता जाएगा। तो ये एक इजी वे है कि आपको रेगुलर बेसिस पे प्रूनिंग करना है। अभी प्रूनिंग भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, एक तो सॉफ्ट प्रूनिंग होता है, दूसरा हार्ड प्रूनिंग होता है। अगर आप चाहते हो कि प्रूनिंग पे वीडियो बनाओ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो या फिर पर्सनल मैसेज कर सकते हो, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूँगी प्रूनिंग का। प्रूनिंग बेसिकली डिपेंड्स कि कितना सनलाइट मिलता है, सनलाइट की अमाउंट भी बहुत होनी चाहिए। आ, उसके बाद सॉइल हमने बताया, सॉइल जो होती है वो डिपेंड करता है plant के ऊपर कैसे होनी चाहिए। अगर पालक और ये सारे प्लांट्स हैं तो पालक की सॉइल जो होगी, पॉटिंग मिक्स जो होगी वो मॉइस्ट होगी। मॉइस्ट मतलब एरेशन ज़्यादा होना चाहिए उसके अंदर, तो क्योंकि उसके रूट्स जो है वो फाइबरस होंगे, वो डीप नहीं जाएँगे, तो ऊपर ही ऊपर रहेंगे। तो ऊपर ऊपर रहेंगे तो अगर ज़्यादा ये है आपकी सॉइल एकदम क्ले जैसे है, चिकनी है, तो क्या होगा उसके रूट स्प्रेड नहीं हो पाएँगे। ओके, अगर डीप प्लांट्स है जैसे भिंडी है, टमाटर है, बैंगन है, तो यहाँ पे आपके क्या हो गए, रूट जो है वो डीप जाएँगे। तो यहाँ पे आपको जो मिट्टी लेनी है वो ज़्यादा पोरस नहीं लेनी है। ये है मक्का, आप बेबी कॉर्न भी ग्रो कर सकते हैं। Actually it is corn, but आप मैच्योर होने के पहले पॉट साइज़ अगर छोटा है तो वो कॉर्न जो होता है वो छोटा आएगा। अगर ये आपका पॉट साइज़ बड़ा है या फिर आप ग्राउंड में लगाते हो तो जो कॉर्न है वो उसी ड्यूरेशन में बड़ा सा आ जाएगा। So everything, every vegetable depends basically upon the size of the pot and the amount of sunlight it gets and the manure what you use. तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं जिसपे ऑफकोर्स सीड्स क्वालिटी की, सीड्स का जो क्वालिटी है वो भी मैटर करता है। तो ये सारा उस पर डिपेंड करता है इन सब चीज़ों पे कि कुछ फैक्टर्स होते हैं जैसे कि आपने ये देखा सनलाइट कितने अमाउंट का मिलता है, पानी कितना देते हो, कम ज़्यादा नहीं, जितना ज़रूरत है उतना ही आपको करना है। सॉइल हमने देखा, प्लांटर का साइज़ हमने देखा, राइट। प्रूनिंग भी आपका अच्छे से होना चाहिए। आप मिर्ची लगा सकते हो, टमाटर लगा सकते हो, भिंडी लगा सकते हो, आप करेले लगा सकते हो। यहाँ पे बेल भी हमने लगाए हुए हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको हमेशा याद रखनी है एज अ beginner. मैं तो कहती हूँ आप पेपर वर्कआउट करना स्टार्ट करो, पेपर पे प्लान करो कि कैसे मुझे कहाँ पे क्या पॉट्स रखने हैं, मुझे कौन से vegetables ग्रो करने हैं। और ये चीज़ याद रखना, कोई भी गार्डन हो, किचन गार्डन हो, फ्रूट गार्डन हो, ऑर्नामेंटल प्लांट्स हो, कोई भी हो, ओके। फ्लावरिंग प्लांट्स को इंक्लूड करने की कोशिश करना है, क्योंकि फ्लावरिंग प्लांट्स की वजह से क्या होता है, बटरफ्लाइज अट्रैक्ट होते हैं, ओके, और उनके जो वाइब्स होते हैं, ओके, उसकी वजह से आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा ग्रीनरी आती है। प्लस वो पॉलिनेटर्स होते हैं अच्छे, पॉजिटिव एनर्जी दिखती है आपको। आपके जो प्लांट्स, पॉजिटिव एनर्जी मतलब क्या, जो भी आप प्लांट्स लगाते हो उसके फ्रूटिंग हो जाते हैं। सपोज मिर्ची का प्लांट लगाया तो मिर्ची आने लगते हैं। कई बार क्या होता है, मिर्ची तो लगाते हैं लोग पर फ्लावरिंग उसका होके भी ड्रॉप हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें नहीं होगी आपके पास राइट पॉलिनेटर। ऑफकोर्स मिर्ची ये सेल्फ पॉलिनेटिंग प्लांट है, उसको इंसेक्ट की ज़रूरत नहीं होती, खुद ही पॉलिनेट हो जाता है। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर थोड़ा भी अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आगे के वीडियोस पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। टिल then अपना ख्याल रखिए। Thank you.